कोरोना वायरस के खिलाफ जारी लड़ाई की जानकारी देते हुए प्रेस वार्ता में Bhilwara के जिला कलेक्टर राजेन्द्र भट्ट भावुक हो गए। कलेक्टर भट्ट के मुंह से उनका दर्द छलक उठा। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के कहर में मजदूर भगवान से जिंदगी की मेहर मांग रहे हैं। दो वक्त की रोटी भी उन्हें नहीं मिल पा रही। वहीं पॉश कॉलोनीज में रहने वाले शिमला मिर्ची और टमाटर की मांग करेंगे तो कोरोना से ये लड़ाई कैसे जीत पाएंगी। इस दौरान कलेक्टर भट्ट ने यह भी कहा कि अभी तक लोग ये नहीं समझ रहे कि हम बारूद के ढेर पर बैठे हैं। अगर हमने सोशल डिस्टेंसिंग नहीं रखी तो इसके परिणाम बेहद घातक हो सकते हैं। ऐसे में परिणाम ये भी हो सकते हैं जो ना मेरे हाथ में होंगे और ना ही किसी अन्य चिकित्सक के हाथ में रहने वाले हैं।
हाँ, समझ नहीं रहे, अभी भी पब्लिक नहीं समझ रही कि हम बारूद के ढेर पे बैठे हुए हैं।
बिल्कुल सही बात है।
अभी तक लोग नहीं समझ रहे कि हम बारूद के ढेर पे बैठे हुए हैं, कि अगर हमने ये सोशल डिस्टेंसिंग नहीं रखी तो इसके बहुत बुरे परिणाम हो सकते हैं और ऐसे हो सकते हैं फिर न मेरे हाथ में रहेंगे, न इन डॉक्टर्स के हाथ में रहेंगे, फिर किसी के हाथ में नहीं रहेंगे।